जय हिंद दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर निकल के सामने आ रही pm Kisan वालों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी देखने को मिलेगी। इस वीडियो के अंत तक बनी रहेगा। चलते वीडियो को शुरू करते हैं, दिखाते हैं दोस्तों सोलहवां किस्त आपका कब तक आएगी। दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ये जानकारी हमें इंटरनेट मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिल रही है। दोस्तों आप तो आप लोग देख रहे हैं दैनिक जागरण से ये न्यूज हमें मिल रही है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, ये देखिए क्या है बड़ी अपडेट। 27 फरवरी को मिलेगी किसान सम्मान निधि। यूपी के इस जिले में लाभ से वंचित रह जाएंगे एक लाख चौदह हजार किसान। जी हाँ दोस्तों, यदि आपने अभी तक नहीं करवाया है तो आप लोग जल्द से जल्द ये काम करवा लें, यानी कि ई के वाई सी करवा लें। तो क्या है आगे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, तो भाई आप लोग बन रहिए। इसमें बताया जा रहा है 27 फरवरी को आने की उम्मीद है। ई के वाई सी न कराने वाले किसानों को योजना का लाभ नहीं मिल सकेगा। इस नाते करीब एक लाख चौदह हजार किसान लाभ से वंचित रहेंगे। तमाम प्रयासों के बाद भी इन किसानों ने खामियाबी दूर नहीं कराई। जो लोग अभी तक ई के वाई सी नहीं करवाए हैं उनका सोलहवां किस्त नहीं आएगा। दोस्तों इसमें साफ साफ बताया जा रहा है। उसके बाद दोस्तों देखिए, जागरण संवाददाता राय बरेली, किसानों को प्रधानमंत्री किसान Samman Nidhi Yojana से जोड़कर लाभ दिया जा रहा है। इस योजना की सोलहवीं किस्त 27 फरवरी को आने की उम्मीद है। ई के वाई सी न कराने वाले किसानों को योजना का लाभ नहीं मिल सकेगा। इस नाते करीब एक लाख चौदह हजार किसान लाभ से वंचित रहेंगे। तमाम प्रयासों के बाद भी इन किसानों ने खामियाबी दूर नहीं कराई। उसके बाद ये देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, किसानों को एक वर्ष में तीन बार दो दो हजार रुपये तीन किस्त की दी जाती है। करीब पाँच लाख पंद्रह हजार किसान योजना के लिए पात्र है। शासन से किसानों को योजना का लाभ लेने के लिए ई के वाई सी अनिवार्य कर दी गई है। चौदहवीं किस्त तक तो छूट दे दी गई है और ई के वाई सी न कराने वाले किसानों को भी योजना का लाभ दे दिया गया है, लेकिन पंद्रहवीं किस्त उन किसानों की रोक दी गई है जिन्होंने ई के वाई सी नहीं करवाई थी। अगली किस्त आने से पहले जरूर करा लें ई के वाई सी। इन किसानों को मौका दिया गया है कि अगली किस्त आने से पहले ई के वाई सी जरूर करा लें। इसके बाद भी नहीं चेते और सोलहवीं किस्त में एक लाख चौदह हजार किसानों लाभ से वंचित रहेंगे। इसमें से अधिकतर किसानों ने आधार सीडिंग, भूमि सत्यापन, ई के वाई सी नहीं कराई। ब्लॉक स्तर पर भी बीज भंडार केंद्रों के लिए किसानों की समस्या दूर कराने के प्रयास किए गए, लेकिन किसानों के कागजात दुरुस्त नहीं हो सके। एक लाख चौदह हजार किसानों को इस बार जो है pm Kisan का पैसा नहीं मिल पाएगा, इसमें साफ साफ बताया जा रहा है। तो फिलहाल दोस्तों यदि आप लोग ये कुछ और पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग पढ़ सकते हैं। उम्मीद है 27 फरवरी को pm Kisan का पैसा आ सकता है। तो क्या है आगे जो भी अपडेट आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन करूंगा। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से बस इतना ही। जय हिंद।